जय माता लक्ष्मी की। दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका फिर से एक नई वीडियो में। इस वीडियो में मैं आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी लेकर आई हूँ कि दिवाली पर माता लक्ष्मी के पूजन में हमें कौन-कौन सी महत्वपूर्ण चीज़ों को शामिल करना है जिससे हमारे घर में सुख समृद्धि बनी रहे और माता लक्ष्मी का सदा के लिए वास हो। तो वीडियो में आखिर तक ज़रूर बने रहिएगा। वीडियो पसंद आए तो दूसरों के साथ भी शेयर ज़रूर कीजिएगा और हमारी वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, माता लक्ष्मी का प्राकट्य समुद्र मंथन के समय हुआ था। समुद्र मंथन से निकले समृद्धि के खास प्रतीक, जिनके बिना दिवाली पर लक्ष्मी जी का पूजन अधूरा माना जाता है, उनके बारे में आपको इस वीडियो में जानकारी देने जा रही हूँ। इन सभी चीज़ों को आप पूजा में अवश्य रूप से सम्मिलित कीजिएगा। पहला है हाथी। बुद्धि, स्मृति और सकारात्मकता का प्रतीक होता है हाथी। समुद्र मंथन से जब लक्ष्मी जी प्रकट हुई तो उनके साथ उनका वाहन सफ़ेद हाथी भी आया। इस हाथी में आकाश में उड़ने की क्षमता थी, इसलिए अष्टलक्ष्मी में शामिल उनका एक रूप गजलक्ष्मी का भी है। ये गज यानी हाथी पर सवार हैं। दिवाली पर लक्ष्मी जी के पूजन में चांदी, सोने या मिट्टी के हाथी की प्रतिमा भी रखी जा सकती है। यह सकारात्मकता, स्मृति, बुद्धिमत्ता और जीवनी शक्ति का प्रतिनिधित्व करता है। यह धन अर्जन में तर्क का प्रतीक है। तो माता लक्ष्मी के पूजन में हाथी को अवश्य ही सम्मिलित करना चाहिए। अगर आपके पास हाथी की प्रतिमा नहीं है तो आप हाथी पर सवार माता लक्ष्मी का पूजन भी दिवाली पर कर सकते हैं। दूसरा है शंख। पांचजन्य शंख, जिन्हें कहा जाता है लक्ष्मी का भाई। ब्रह्म वैवर्त पुराण के अनुसार शंख चंद्रमा और सूर्य के समान ही देव का स्वरूप है। इसके मध्य में वरुण, पृष्ठ भाग में ब्रह्मा और आगे के भाग में गंगा और सरस्वती का निवास है। सागर मंथन के समय लक्ष्मी जी और पांचजन्य शंख सागर से निकले थे। शंख को लक्ष्मी जी का भाई माना जाता है। शंख से लक्ष्मी विग्रह पर जल या पंचामृत अभिषेक करने पर वे प्रसन्न होती हैं। शिवलिंग और कृष्ण का भी शंख से अभिषेक किया जाता है। शंख मौन और शांति का प्रतीक है। तीसरे हैं परिजात के पुष्प। धरती पर गिरकर भी देवी को अर्पित होते हैं ये पुष्प, क्योंकि जब ये पुष्प पूरी तरह से खिल जाते हैं तो सुबह के समय पृथ्वी पर गिर जाते हैं। लक्ष्मी जी को परिजात के पुष्प बहुत ही प्रिय हैं। इसे हर सिंगार भी कहा जाता है। समुद्र मंथन से यह वृक्ष भी लक्ष्मी जी के साथ प्रकट हुआ था। इसे देवराज इंद्र ने स्वर्ग में लगाया, फिर इसे धरती पर लाया गया था। मान्यता है कि लक्ष्मी जी को नारियल पर रखकर परिजात पुष्प अर्पित किए जाएं तो वे प्रसन्न होती हैं। खास बात यह है कि परिजात के फूल ही ऐसे हैं जो पृथ्वी पर गिरने के बाद ही लक्ष्मी जी को और अन्य देवों को अर्पित किए जा सकते हैं। अन्य सभी फूल पेड़ या पौधे से तोड़कर ही देवी को अर्पित किए जाते हैं।
चौथा है श्री यंत्र। यह हमारे शरीर की संरचना और ऊर्जा का प्रतिरूप माना जाता है। श्री यंत्र शरीर की संरचना, ऊर्जा और चक्रों को दर्शाने वाला सर्किट है। श्री यंत्र में माता लक्ष्मी जी का स्थायी वास माना जाता है। दुर्गा सप्तशती में कहा गया है कि पूजा करने पर आदि देवी सुख, भोग और स्वर्ग देती हैं। श्री यंत्र की स्थापना के लिए शुभ दिन दिवाली का ही है। दिवाली पर सोने, चांदी, पीतल और तांबे के श्री यंत्र को खरीदने और उनकी पूजा का महत्व है। श्री यंत्र को लक्ष्मी जी के साथ स्थापित किया जाता है। पांचवा है कलश। ब्रह्मा, विष्णु, महेश और सभी देवियां कलश में समाहित होती हैं। समुद्र मंथन से धन्वंतरी जब निकले तो उनके हाथ में अमृत कलश था, इसलिए कलश स्थापना से ही दिवाली सहित सभी पूजा अर्चना आरंभ होती हैं। कलश के मुख पर ब्रह्मा, गले में शंकर और मूल में विष्णु का वास माना गया है। सभी देवी देवता कलश में प्रतिष्ठित होकर शुभ कार्य संपन्न कराते हैं। दिवाली पर कलश में जल भरकर इसके नीचे धन धान्य रखकर पूजा की जाती है। पूजा के बाद जल और धान को स्थायी समृद्धि के लिए हर कमरे में छिड़का जाता है। तो कलश स्थापना दिवाली पूजन में अवश्य रूप से ही की जाती है। छठा है कमल। धन वैभव के साथ निर्मल बुद्धि का इसमें वास होता है। पद्म पुराण और अन्य पुराणों में कमल की प्रशंसा की जाती है। चैत्र सप्तमी कमल सप्तमी भी कही जाती है। विष्णु के चार हाथों में से एक हाथ में कमल है। लक्ष्मी कमल पर विराजमान रहती हैं, इसलिए दिवाली पर लक्ष्मी जी को पूजा में कमल भी अर्पित किए जाते हैं। कमल वैभव का प्रतीक है। लक्ष्मी जी को कमल पुष्प अर्पित करने से बुद्धि निर्मल बनती है और धन भी मिलता है। विष्णु जी की नाभि से निकले नाल पर स्थित कमल पर ब्रह्मा जी पद्मासन में विराजमान हैं। सातवां है गोमती चक्र। धन संबंधी कष्टों को दूर करते हैं गोमती चक्र। गोमती चक्र सीप की तरह सफ़ेद होते हैं, जिस पर चक्र होता है। मान्यता है कि यह चक्र भगवान विष्णु का सुदर्शन चक्र है, जो नकारात्मक शक्तियों को खत्म करता है। पूजा के दौरान इस चक्र को भी देवी लक्ष्मी के साथ रखने की परंपरा है। पूजा खत्म होने के बाद इसे लाल कपड़े में लपेटकर तिजोरी में रख दिया जाता है। मान्यता है कि इससे धन से संबंधित समस्याएं दूर हो जाती हैं। चक्र जीवन की गति का प्रतीक है। गतिशीलता से ही धन और सौभाग्य प्राप्त होता है। आठवां है उल्लू। घोर अंधेरे में देखने की क्षमता के कारण लक्ष्मी जी ने उल्लू को अपना वाहन बना लिया। दिवाली की रात में उल्लू को देखना लक्ष्मी जी के आगमन की सूचना माना जाता है। कथा यह है कि लक्ष्मी जी को जब वाहन चुनने को कहा गया तो उन्होंने कहा कि जब मैं धरती पर आऊँगी तब जो पशु पक्षी जीव सबसे पहले मुझ तक पहुंचेगा वही मेरा वाहन होगा। अमावस्या की रात जब वे आई तो उल्लू सबसे पहले पहुंचा, क्योंकि अत्यंत काली रात होने के बावजूद अंधेरे में देखने की क्षमता उसमें सबसे ज़्यादा होती है।
इन आठ चीज़ों के अलावा कौड़ी और कमलगट्टे भी दिवाली की पूजा में, लक्ष्मी पूजा में रखना शुभ माना जाता है। तो दोस्तों, ये छोटी छोटी सी चीज़ें हैं छोटे छोटे से उपाय हैं जिनको करके हम माता लक्ष्मी की कृपा प्राप्त कर सकते हैं, माता लक्ष्मी का वास अपने घर में सदा के लिए करवा सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो आप दूसरों के साथ भी शेयर ज़रूर कीजिएगा ताकि उनका भी कुछ लाभ हो सके। और वीडियो पसंद आया है तो लाइक करने के साथ साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा अगर आप चैनल पर न्यू आए हैं। दोस्तों, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता महालक्ष्मी की। माता लक्ष्मी की कृपा आप सब पर बनी रहे। आप सभी को दिवाली की हार्दिक शुभकामनाएं।